सिक्ष्य मंत्री बोले अब एक भी पेपर आउट नहीं होगा बोपाल में पेपर लीक पर कहा सिस्टम डेवलप किया है कानून भी लाग होगा नमश्कार मैं श्वेता आपका दखबरदार नियूज में स्वागत करती हूँ तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुक और किया गया है अगले सत्र में एक सक्त कानून भी लागू किया जाएगा अगले महिने से शुरू होने वाली परिक्ष्याओं और पेपर लीक होने की सवाल पर उन्होंने का है कि बच्चों को किसी भी तरह से शोशल मीडिया पर इस प्रकार की प्रेक्टिस में इन्वाल्व नहीं होना चाहिए इससे उनका खुद का नुकसान होगा इतना ही नहीं वे अपरादिक गतिविद्यों के भागिदार भी होंगे नया सिस्टेम हम लेकर आने वाले हैं उसमें पेपर लीक नहीं हो सकता संबनित भवेश्य में कानून बनाने जा रहे हैं इसे हम विदान सब में सत्र में लेकर जाएंगे सिस्टम का लीकेज भी देखेंगे उन्होंने कहा कि हमारे खुद के सिस्टम में अगर कोई लीकेज है तो वह भी कानून के दाएरे में आएगा हम सभाविक रूप से सकती से पालन करेंगे और पारदर्शी तरीके से सिस्टम को चलाएंगे ज इससे पहले कारिक्रम को संबोदेत करते हुए कहा कि प्रदानमंत्री का ये परिक्षा पे चर्चा कारिक्रम का करोडों बच्चे देख और सुनते हैं। इसकी सकारात्म का परिडाम आए हैं। कारिक्रम को साथ साल हो गए हैं। परिणाम देखने को मिला है बच्चों और अविवबकों की सोच में परिवर तनाया है अब अविवबकों की कोशिश भी रहती है कि बच्चों को परिक्षा और पढ़ाई का तनाव ना होने दे बच्चों को माता पिता और टीचर का नुभव का लाव मिल रहा है बच्चों क अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को अपने सपनों का घर बना रहे हैं अपके लिए तैयार है मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकरशक वास्तु कला और विशशग्य वास्तु परामर्ज तक हम आपके सपने को साकार करते हैं वास्तु कला वास्तु और हुनर इतने बढ़ियां दिये गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं झाल झाल झाल